नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं India News Sports, मैं हूं ऋतिक। पांचवा टेस्ट जो इंडिया और England के बीच में होना है, जो कि सीरीज डिसाइडर भी होगा, उस Test मैच में अभी तक इंडिया का ओपनिंग पेयर ही डिसाइड नहीं हुआ है और साथ में एक चीज़ और डिसाइड नहीं हुआ है कि कप्तान ऑफिशियली कौन होगा, क्योंकि रिपोर्ट से तो खबर आ रही है कि jaspritbumrah ही होंगे और रूल्स के मुताबिक भी यही कहा जाता है कि वाइस कैप्टन जो कि बुमराह होंगे, क्योंकि केएल राहुल तो टीम में है नहीं, केएल राहुल इंजर्ड हैं, तो वाइस कैप्टन ही जो jaspritbumrah होंगे वही कप्तान बनेगा रूल्स के मुताबिक। लेकिन jaspritbumrah को अपनी बॉलिंग पर भी ध्यान देना है और jaspritbumrah ने आज तक कभी किसी प्लेयर को डायरेक्शन नहीं दी है, जो कि कप्तान का काम होता है डायरेक्शन देना दूसरे प्लेयर्स को। Virat Kohli ये चीज़ अच्छे से जानते हैं, Virat Kohli एक्सपीरियंस कैप्टन हैं और इतनी सारी जीत है उनके नाम पर। इसी टेस्ट सीरीज़ में Oval और Lords के मैदान पर जो दो एक से इंडिया अभी तक बढ़त बनाकर आगे चल रही है, वो Virat Kohli की कप्तानी में ही जीते थे। लेकिन अब जो कि ओपनिंग पेयर डिसाइड नहीं है, क्योंकि रोहित शर्मा जो कि कप्तान भी हैं टीम के, उनको कोविड हो गया, कोविड पॉजिटिव हो गए हैं और जब तक वो नेगेटिव नहीं आ जाते तब तक वो खेल नहीं सकते। जब Test मैच होगा उससे एक दिन पहले रैपिड एंटीजन टेस्ट होगा, उसके में अगर रोहित शर्मा नेगेटिव आते हैं तो ही मुकाबला खेल पाएंगे रोहित शर्मा। और चांसेस बहुत ही कम है क्योंकि अभी तक उनकी रिकवरी भी पूरी नहीं हुई है और आइसोलेशन पीरियड भी कंप्लीट नहीं हुआ है रोहित शर्मा का। और साथ में बड़ा अपडेट ये भी आया है आज की mayankagarwal ने भी Birmingham की फ़्लाइट पकड़ ली है इंडिया से और mayankagarwal भी फ्लाइट में बैठ चुके हैं। उन्होंने अभी अभी सोशल मीडिया पर पोस्ट भी डाला है कि ऑफ टू Birmingham करके। और पर यह है कि mayankagarwal आखिरी जो Test मैच खेले थे, जो इंडिया और श्रीलंका के बीच दो Test मैच की सीरीज़ हुई थी उसमें खेले थे, उसमें mayankagarwal ने 59 रन बनाए थे। लेकिन अगर देखें mayankagarwal की फॉर्म की तरफ तो फॉर्म इतना कुछ खास नहीं है। खैर आईपीएल में पंजाब किंग्स के लिए कप्तानी भी करी थी उन्होंने, लेकिन तेरह मैचों में सिर्फ एक सौ उनहत्तर रन ही बना पाए थे और एक ही पचास है उनके नाम पर, वो भी काफ़ी पचास बनाने के बाद उस चीज़ को कन्वर्ट नहीं कर पाए शिखर धवन के साथ वो। तो mayankagarwal की फॉर्म भी ऊपर नीचे ही चल रही है, इतनी कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस नहीं है। शुरुआती कुछ मैच खेले थे रणजी के राउंड वन में mayankagarwal, जो राउंड अप होता था उसमें भी उनका कोई खास परफॉर्मेंस नहीं था और फिफ्टी का स्कोर भी नहीं बना पाए थे mayankagarwal। तो फॉर्म की दिक्कत तो है ही। साथ में अभी अगर हम देखें तो अगर केएल राहुल होते तो एक ओपनिंग ऑप्शन बन सकता था, लेकिन केएल राहुल को भी ग्रोइन इंजरी हो गई है, साइड स्ट्रेन आ गया था, तो उनको जर्मनी जाना पड़ा। इतनी गहरी चोट हो गई कि उनको जर्मनी जाकर इलाज कराना पड़ा उस चोट का। तो अभी जर्मनी में है केएल राहुल और mayankagarwal को stand-by opener बुला लिया गया है। तो अब देखना ही होगा कि क्या रोहित शर्मा रिकवर हो पाएंगे, आइसोलेशन उनका पीरियड पूरा हो जाएगा, उसके बाद एक उनकी नेगेटिव रिपोर्ट आनी चाहिए, कंफर्म्ड रैपिड एंटीजन टेस्ट के बाद आनी चाहिए, जो कि मैच से पहले होगा, तभी रोहित शर्मा खेल पाएंगे। और एक ना एक स्लॉट एक और कप्तानी का भी खाली है कि जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में बताया कि jaspritbumrah के पास इतना एक्सपीरियंस नहीं है, क्योंकि मैच भी साइड एक डिसाइडर मैच होगा, दो एक से इंडिया अभी बढ़त बनाकर चल रही है और इंडिया बाय चांस से मुकाबला हार जाती है तो दो दो से लेवल हो जाएगी सीरीज़। तो देखना होगा कि किस तरीके की ओपनिंग जोड़ी होगी फाइनली। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।